हमारे चैनल में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं टीजीटी पीजीटी की जो नई सत्ताईस हज़ार पदों पर भर्ती आने वाली है, उसका इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों से संबंधित है। चयन बोर्ड पर अभ्यर्थियों का प्रदर्शन आज और ज्ञापन भी सौंपेंगे। तो चयन बोर्ड पर आज अभ्यर्थी प्रदर्शन करेंगे और ज्ञापन भी सौंपेंगे और प्रतीक्षा सूची में चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति देने की भी मांग करेंगे। और शासकीय माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक टीजीटी और परा स्नातक शिक्षक पीजीटी के तकरीबन सत्ताईस हज़ार पद रिक्त पड़े हैं और अभ्यर्थियों को अब रिक्त पदों पर भर्ती शुरू होने का इंतजार है। मुख्यमंत्री ने विभिन्न कार्यक्रमों में युवाओं से यह वादा भी किया था कि रिक्त पदों पर भर्ती शीघ्र पूरी की जाएगी। हालांकि अब तक इन पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन भी जारी नहीं हो सका है हो सका है। अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि विज्ञापन जल्द जारी किया जाए। तो अब तक इन पदों पर विज्ञापन भी जारी नहीं हुआ। अभ्यर्थियों की मांग है कि अभ्यर्थियों की मांग है कि विज्ञापन जल्द से जल्द जारी किया जाए। इस मसले पर अभ्यर्थी सोमवार को चयन बोर्ड पर प्रदर्शन कर ज्ञापन सौंपेंगे और चयन बोर्ड ने इकतीस अक्टूबर को टीजीटी और पीजीटी के पंद्रह हज़ार एक सौ अंठानवे पदों पर भर्ती प्रक्रिया पूरी की है। इन पदों पर भर्ती के लिए आयोजित परीक्षा में तकरीबन चौदह लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे। चयन पंद्रह हजार अभ्यर्थियों का ही हुआ है, बाकी अभ्यर्थी बेरोजगार रह गए। उन्हें अब टीजीटी पीजीटी के सत्ताईस हजार पदों पर भर्ती शुरू होने का इंतजार है। अभ्यर्थियों को उम्मीद है कि यूपी के विधानसभा चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी, लेकिन चयन बोर्ड ने अभी तक विज्ञापन जारी नहीं किया है। अभ्यर्थियों का कहना है कि वर्ष 2016 के बाद वर्ष 2021 में हुई भर्ती हुई और इस दौरान बेरोजगारों की संख्या भी तेजी से बढ़ी है। ऐसे में पाँच साल बाद भर्ती के बाद भी बड़ी संख्या में बेरोजगार नौकरी के लिए भटक रहे हैं और नया विज्ञापन जारी होने के बाद ही उन्हें राहत मिलेगी। तो इस तरह नया विज्ञापन के लिए आज अभ्यर्थी चयन बोर्ड पर ज्ञापन भी सौंपेंगे। अगली न्यूज है कि अब सपा और बसपा शासनकाल में जो लंबित भर्तियां हैं अब उनकी बारी है। चार हज़ार पाँच सौ बारह एडेड माध्यमिक कॉलेजों के लिए प्रवक्ता और प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक पीजीटी टीजीटी बड़ी संख्या में चयनित हो चुके हैं। शासन के निर्देश पर अब उन्हें कॉलेज को मुखिया यानी प्रधानाचार्य भी मिलेंगे। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड उत्तर प्रदेश बसपा और सपा शासन की 2011 और 13 में प्रधानाचार्य भर्ती पूरे करने की तैयारी में है। जल्द ही साक्षात्कार घोषित होगा और दिसंबर मध्य से 2013 के लिए इंटरव्यू होने वाला है। तो जो पहले का है ग्यारह और तेरह के प्रधानाचार्य भर्ती है, उसके साक्षात्कार के अब सूचना जारी होने वाली है। चयन बोर्ड ने माध्यमिक कॉलेजों के लिए पीजीटी टीजीटी 2021 की भर्ती रिकॉर्ड समय में पूरी करने पूरी की है और जनवरी में आवेदन शुरू करके अक्टूबर में दोनों का अंतिम परिणाम जारी हो चुका है। लिखित परीक्षा का परिणाम आने के बाद अवकाश के दिनों में भी सदस्यों ने साक्षात्कार जारी रखा और इसी तर्ज पर लंबित भर्तियाँ पूरी करने की तैयारी चल रही है। तो जिस तरह से अभी 2021 की भर्ती पूरी हुई है, टीजीटी पीजीटी की छुट्टियों में भी काम चालू था, उसी तरह से जो साक्षात्कार है 2011 और 13 के प्रधानाचार्य पद का, उसे भी पूरी करने की तैयारी है। अगला मुख्य न्यूज है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए धरना आज होगा। तो डीएलएड और बीटीसी का प्रशिक्षण पूरा कर चुके प्रशिक्षकों को नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का इंतजार है और इस मसले पर प्रतियोगी छात्र सोमवार को परीक्षा नियामक केंद्र पर धरना प्रदर्शन करेंगे और उनकी जो मुख्य मांगे हैं वो इस तरह हैं, जैसे कि विदित है कि डीएलएड बीटीसी का प्रशिक्षण पीएनपी के द्वारा कराया जाता है और पीएनपी ही डीएलएड की मातृ संस्था है। बीते तीन साल में बेसिक में किसी भी प्रकार की भर्ती नहीं आई है, जबकि टीजीटी पीजीटी और टी की भर्तियाँ हर वर्ष आ रही हैं। चूँकि ये गलत है, हर वर्ष कहाँ आ रहा है। डीएलएड के लाखों लाख प्रशिक्षित टेस्ट सीटेट पास करके मानसिक अवसाद में है और एस टेट प्राथमिक शिक्षक भर्ती की कार्यकारी संस्था पीएनपी है। अतः पीएनपी सचिव साहब डीएलएड के प्रशिक्षकों के अधिकारियों की रक्षा करें और अपने पत्र के माध्यम से शासन को निम्न मांगों से अवगत कराएँ ताकि यह स्टेट प्राथमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा का मार्ग जल्द ही प्रशस्त हो। इनकी निम्न मांगे हैं कि पीएनपी सचिव शासन को अवगत कराए कि टेट पास प्रशिक्षितों की संख्या 10 लाख के करीब है और अकेले डीएलएड बीटीसी की 5 लाख से ज़्यादा प्रशिक्षित हैं। पीएनपी सचिव शासन को अवगत कराए कि तीन साल में बेसिक में भर्ती नहीं जारी हुई है और 19 स्टेट के बाद पीएनपी स्टेट प्राथमिक शिक्षक भर्ती का आयोजन भी नहीं किया है। फिर है पीएनपी सचिव शासन को अवगत कराए, जब से डीएलएड का प्रशिक्षण शुरू हुआ तब से बेसिक में किसी भी प्रकार की भर्ती नहीं आई है। पीएनपी सचिव शासन को अवगत कराए, बेसिक में नब्बे हज़ार से ज़्यादा पद खाली हैं और पीएनपी सचिव शासन को अवगत कराए कि भर्ती बोर्ड के नाते पीएनपी को जल्द स्टेट का आयोजन कराने का आदेश दिया जाए। तो ये सारी मांगे आज पीएनपी के समक्ष रखी जाएँगी और धरना प्रदर्शन आज का शुरू भी हो गया है। यहाँ देखिए पीएनपी पर भारी संख्या में छात्रों की भीड़ है, छात्र बहुत भारी संख्या में उपस्थित हुए हैं और अपना प्रदर्शन भी चालू कर दिए हैं। अगला न्यूज है कि आज जारी होगा जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती परीक्षा का परिणाम। तो जूनियर हाई स्कूल प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा भर्ती परीक्षा 2021 का परिणाम सोमवार को जारी किया जाएगा और यह परिणाम 12 नवंबर को जारी होने वाला था। परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने इस परीक्षा के परिणाम को अंतिम रूप दिया है और सफल अभ्यर्थियों की सूची बेसिक शिक्षा निदेशक को प्रेषित की जाएँगी। इसके बाद वहाँ से मेरिट के आधार पर चयन और नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। तो आज देखिए देर शाम तक इसका जो रिजल्ट है वह जारी कर दिया जाएगा। अगला न्यूज असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा से संबंधित है कि हिंदी के पाँच प्रश्नों पर आपत्ति जताई गई है। प्रतियोगी छात्रों ने आयोग के पाँच सवालों में निकाली हैं कमियाँ, पाठ्यक्रम से बाहर के सवाल पूछने का छात्रों ने किया है दावा। तो प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त विद्यालयों में 2003 असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती के तहत शनिवार को आयोजित हिंदी विषय की परीक्षा के पाँच प्रश्नों पर अभ्यर्थियों ने आपत्ति जताई है और उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग को साक्ष्यों के साथ आपत्ति भेजने की तैयारी कर रहे हैं। तो इस तरह से अब यह चलन शुरू हो गया है कि कुछ न कुछ प्रश्न ऐसे विवादित प्रश्न डाल दिए जाते हैं कि जिनको लेकर छात्र कोर्ट कचहरी के चक्कर में पड़ जाते हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारा यह आज का वीडियो समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए शिक्षा जगत से जुड़ी हुई तमाम इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन को पाने के लिए।